गोल सेट करना और उस गोल पर काम करना एक important integral part है लाइफ में आप कुछ भी अचीव करना चाहते हो उसके लिए and hence मैं हमीशा recommend करता हूँ अगर आपने पिछनी जी एक 25 की वीडियो देखी है कि आप अपने गोल सेटिंग पर focus कीजिए and before you even start studying अगर आपने गोल सेटिंगे एक time table नहीं बनाएंगे एक plan नहीं बनाएंगे तो without a plan किसी की चीज़ करना impossible इसी context में इसी line में पिछली वीडियो में जैसा promise लिया था आज हम discuss करने वाले में कि इतने type के आपको प्लैनर्स बनाने हैं कैसे आप एक अच्छा time table बनाते हैं एक अच्छा बोल बनाते हैं उसका क्या पाइदा हो तो बिना time-based करते हुए चल्दी से चालू करते हैं हाई गाईज माइब इस एकनूर सिंग आम फाइनल यूर स्टूट फ्रम इट बॉंबे और पिछली वीडियो जै ट्वेटी वनीव की इंट्रदक्शन थी तू वर्ड्स एन अटर्नल सक्सेस जहां आप आप इट जै में अपने फुल पोटेंशल पर परफॉर्म कर सकते आज की वीडियो चादू होने से पहले मैं चाह रहा हूँ आप मुझे प्रॉमिस कीजिए I will make a plan I will make a plan अगर आप इस जाके कमेंट कर रहे हो तो मुझे पता है आप इस वीडियो के परपस से चुड़ रहे हो and you are going to see the difference in you in your preparation and in your performance in the Joint Engines Examination चार साल दमदार preparations के, selections के और चार साल अंगिनत्स अपने पूरे होने के Physics वाला मना रहा है अपनी 4th anniversary, 4 years उनके खतम हो रहे है and इस खास मौके पे वो आपके लिए कुछ ऐसे special offers लाए है इसमें आप भी उनकी celebrations के साथ जोड सकते हो क्योंकि J का competition बढ़ रहा है ऐसे टाइम पर आपके फोकस, determination, dedication with a good strategy, with a good batch important है और कुछ ऐसे ही batches लाँच कर रहा है special offers पे पिर तो batches के नाम, prices और इनके complimentary batches आप screen पे देख सकते हो ये Arjuna J 2.0 2025, Lakshay J 2.0 2025, Prayas J 2.0 2025 ये तीनों आपको 4199 में मिल रहा है और इनके complimentary वाचे सा screen पे देख सकते हो Arjuna J 2.0 2025, Lakshay J 2.0 2025, 2499 और प्रयास J 2.0 2025, 2499 और प्रयास J 2.0 2025, 2499 और इसके साथ आपको complimentary प्रयास J 1.0 2024 पे मिल रहा है And PW आपको free access दे रहा है Arjuna J 1.0 2024 और Arjuna J 2.0 2024 और इसके साथ पढ़के PCM को अपने अच्छे लेवल पे लेके जा सकते हो So daily practice problems with video solutions and quiz format आपको मिलते है Her class के PDF notes आपको PW app पे मिलते है And scheduled tests भी planner के according होते है Now inki J books को PW store से भी खरीच सकते हो And PW store पे offer भी चल रहा है So आप check out कर सकते हो So PW has got you covered with their badges You can use my code ES150 to get an additional 50 rupees off on their badges So description में साई details है Go check it out all the very best Continue करते हैं video So सबसे पहले मैं discuss करूँगा कि क्यों आपको ये goal करना है क्यों ये goal बनाना है Very short में क्योंकि अगर आप ये goal नहीं बनाएंगे तो आप कई बार बहुत सार बच्चे जई में करते हैं अलग-अलग directions में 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 हनत करेंगे अलग-अलग subjects पढ़ेंगे मैं ये नहीं कहरा आप मेहनत नहीं करोगे मैं ये नहीं कहरा कि आप पढ़ाई नहीं करोगे पढ़ाई करते हैं बहुत लोग करते हैं सब लोग 10-10 गंटे-12 गंटे कोटा में पढ़ रहे होते हैं बट कोटा का हर बचा successful क्यों नहीं होता है या इवन जेए का हर बचा successful क्यों नहीं होता है क्योंकि एक सही direction में महनत करना important है उसको track करना important है and planning का यही पाइदा होता है कि your planned महनत is going in the correct direction and it is trackable and once your महनत is trackable once your work is trackable you are able to see the progress in you ठीक है इसे confidence boost तो होता ही है साथ में आपकी productivity भी maximize रहती है that being out of the way एक overall J planner you know the total time you have you know the total number of subjects and the total number of chapters that are left in each subject अब physics, chemistry, maths फिले आप इसको अलग भी बना सकते हो या एक combined भी बना सकते हो बट आपको total subjects by total time कुछ subject को आपको पता है जादा time देना है जैसे maths रेडिटिव लिए chemistry के chapter से जादा time लेकी इन सब चीजों को when you take into account तो आपके सामने आजाएगा एक total overall J planner जहाँ पे आप fix करेंगे आपका syllabus completion का time जहाँ पे आप fix करेंगे कौन सा chapter कब तक खतम होना चाहिए एक broad overview होगा यह आपकी अपनी estimate होगी मैं यह नहीं कहरा कि इसको strictly follow करना पड़ेगा या अगर आप इसको follow नहीं करोगे आप पीछे जाओगे but set slightly tougher deadlines for you and tougher deadlines हर time table में बनानी जरूरी क्यों है because that pushes you to think out of the box life में अगर आपको बढ़ना है आगे तो आसान and laid back attitude से आगे नहीं बढ़ोगे अगर आपको improve करना है तो आपको अपने आपको push करना पड़ेगा हमीशा एक धक्का खुद का धक्का life में आपको सबसे आगे लेके जाता है इसलिए overall planner बनाईए जहां पर थोड़ी थोड़ी सी conservative deadlines रख रहे हैं जहां पर for example आप aim कर रहे हैं कि December of this year तक मेरा पूरा syllabus ख़दम हो जाएगा maybe you achieve it, maybe you don't until at least push you to work harder इसको important point यहां पर यह भी है keep updating this with time हो सकता है एक महीने बाद आप realize करें कि कुछ chapters जादा time ले रहे हैं या ये timetable सही नहीं है maths के chapters से जादा time लेते हैं it's an iterative process आपको change करते रहना है अपनी speed के हिसाब से but all the same अपनी आपको push करते रहना है सबसे पहला बन गया आपका एक overall timetable, secondly आपको बनाना है monthly timetable या फिर weekly timetable, now this is up to you अगर आप एक month wise basis पे किसी coaching के साथ affiliated है जहां पे month on month कुछ सिरे बस cover होता है या फिर अगर आप self study में week wise prepare करते है मैं personally week wise इसको बनाता था क्योंकि मुझे Saturday से Saturday work करना होता था and Sundays को मैंने revision day रखा हुआ था so Sunday को रात को before the week starts मैं एक timetable बनाता था कि Monday से Friday से Saturday Monday to Saturday so and so subjects होंगे roughly ये classes है roughly school इतने दिन जाऊँगा मैं और कौन से कौन से chapters कौन से objects में पढ़ूँगा एक again broad level का timetable है furthermore Sunday को मैं को क्या revision करना है कौन सा मैं syllabus कौन सा chapter revise करूँगा इसके बार में भी मैं detailed plan बनाता था ठीक है अब ये बहुत important है मैं ये नहीं कहरा आप लिख लिख के जरूर बनाएए मैं भी ऐसा जूट नहीं बोलूँगा मैं हर बार ऐसे लिख लिख के नहीं बनाता था but एक mental note भी इस plan का बहुत जरूरी है and mental note कही बार बहुत helpful होता है ठीक है so just that exercise of planning you can keep it in your mind also you don't necessarily have to write it down definitely फाइदा दादा होता है अगर आप लिख हो आपके सामने because आप उसको track कर सकते हो ठीक है बहुत साहे लोग अपने gadgets में अपने phone में या किसी में रखते रहते हैं तो वो पूरा track होता रहता है कि आप कितनी पढ़ाई करते हो and आप track कर पाऊगे कि आप बढ़ रही है आपकी productivity या घट रही है because हमने already videos बनाई हैं इस पर कि कैसे एक day-to-day timetable बनाते हैं if you want I can make another one आप मीचे जाके comment कर दो कि एक best daily planner day 2025 के लिए क्या हो गा at this point but एक daily plan बनाना is the next step and is the most crucial step रात में अगला दिन शुरू होने से पहले सोने से पहले आपको अगले दिन का यह timetable detailed होना चाहिए आप कोशिश कीजिए कि इसमें आप number of questions that you'll solve या कौन सी book से पढ़ाई करेंगे कितने बज़े से कितने बज़े क्या करेंगे इसको जरूर लिखिए ठीक है आप बाकी दो timetables बनाए ना बनाए यह timetable आपको micromanage करने में help करेगा और आपको productive रहने में help करेगा if you follow this trust me आप सिरफ 6-7 घंटे भी अभी इस time पर पढ़ रहे हो that is much more than enough अगर आप 100% productivity से पढ़ रहे हैं ठीक है तो try doing this try incorporating this अगर आपने अभी तख comment नहीं किया नीचे जाके कर दो I will start planning या I will make a plan and I will know कि आप इस video को अच्छे से follow कर रहे हो और आप क्या चाहते हो J 2025 के लिए किस detail में do you want physics, chemistry, mathematics के preparation strategies बुक्स के बारे में वीडियो चाहते हो let me know in the comments I will make a video on that very very soon but आप subscribe कर दो channel को because इस journey में J 2025 की आप मेरे साथ जोड रहे हैं and हम कोई nonsense, कोई courses नहीं बेचने आले कोई आपको फालतु की मतलब mentorship नहीं बेचने वाले it's just going to be for you for your own benefit, मैंने जो कुछ भी सीखा है J.E. का अपनी जर्मी से और इतने साल इतने बच्चों को गाइड करके जो भी सीखा है वो आप तक पहुंचाने का आप अपने फूल पोटेंशल पे परफॉर्म करो यही हमारा पॉर्पस है and for that make sure you subscribe it means a lot आपके लिए फ्री होता है लेकन मेरे लिए काफी मोटिवेशनल होता है so thank you so much like कर दो वीडियो को stay safe, stay healthy and start working on this you will see the change in you bye I'm stable oh yeah, I'm stable oh yeah, no label oh yeah, you know me